आज हम इस वीडियो में दो साल बाद फिर से आपको दिखा रहे हैं इंडिया का सबसे सुंदर घोड़ा अति सुंदर। आज का हमारा ये इंटरव्यू होने वाला है बम्बई ताज होटल के सामने गेटवे ऑफ इंडिया से। आइए करते हैं एक मुलाकात बबलू भाई से, देखिए ये बेहतरीन इंटरव्यू।
भाई कैसे हो?
बस मजे में है प्रदीप भाई आप कैसे हो?
मुझे लगा बोट ज़्यादा हिल रही है।
तो तभी पानी में है तो हिलेंगे तो सही।
समुद्र में मेरे को लगा लहरें ज़्यादा आ रही है।
हाँ समुद्र में लहरें ज़्यादा आती है तो पानी थोड़ा सा क्या है ज़्यादा है इसलिए बोट भी हिलती है ज़्यादा समुद्र के अंदर।
हम्म बिल्कुल।
पानी शांत नहीं रहता है ना इसीलिए।
ये बबलू भाई कितने घोड़ा घोड़िया भी अपने पास में?
प्रदीप भाई अभी अपने पास में बीस बाईस के समथिंग है टोटल जानवर।
बीस बाईस।
बीस बाईस।
तो बीस बाईस में क्या क्या है?
आठ दस बच्चे हो गए बाकी सात आठ घोड़ियाँ होगी एक घोड़ा है और दो कोल्ट तैयार कर रहे हैं घर के।
हाँ। हाँ। तो बबलू भाई हम लोगों को आज इस वीडियो में दिखाने वाले हैं आपका अति सुंदर घोड़ा।
हाँ भाई।
मेरे को लगता है वैसे तो सबों को पता है भाई कि बहुत सुंदर घोड़ा है, सारे लोग जानते भी और सारे लोगों ने देखा भी है। पर मेरे को लगता है कि दो साल से मार्केट में कोई वीडियो उसकी आई नहीं है या फिर आपका कोई इंटरव्यू आया नहीं है ना। तो बात करें बबलू भाई, एक तरीके से नए सिरे से हम इंटरव्यू करें। घोड़े का नाम है अति सुंदर, और अगर इसके बाप की बात करें तो इसका बाप कौन है?
इसका बाप प्रदीप भाई सुंदर घोड़ा था जो हुकुमगढ़ में था।
बिल्कुल।
वो खुद भी चैंपियन था शो में।
हम्म।
और इसकी माँ है पारसमणि
पारसमणि
जो जालोर में खड़ी है।
जालौर में।
जालोर में।
और अगर बात करें उम्र की तो उम्र में कितना है ये?
उम्र में समथिंग प्रदीप भाई ये चौदह साल के आसपास हुआ होगा।
चौदह साल के आसपास।
चौदह साल।
तो बबलू भाई अभी दो तीन साल हो गए आपके पास में घोड़े को, अभी तक बेचा नहीं घोड़ा, क्या बात है? क्योंकि ये घोड़ा आज से पहले जितनी भी जगह रहा तो टिका नहीं एक जगह, और आपके पास इतना लंबा टाइम टिक गया। और मार्केट में अभी जो क्रेज है वो हाइट वाले घोड़ों का है, तो आप छोटा घोड़ा पकड़ के क्यों बैठे हुए हो अभी तक?
प्रदीप भाई पहले एक बात तो बताओ आपको मैंने घोड़ा लिया था तो वो बेचने के हिसाब से कभी लिया ही नहीं था।
बिल्कुल।
मेरे को घोड़े की ब्यूटी पसंद आई थी।
हम्म।
घोड़े का नाम ऑलरेडी इंडिया में था।
बिल्कुल।
मगर क्या होता है ना कि अ, सामने वाले ने भी उस घोड़े को जितना अ, उस घोड़े के लिए करना चाहिए था वो नहीं किया।
हाँ। बिल्कुल।
तो इस चक्कर में घोड़ा क्या है थोड़ा सा घूमता रहा। लोगों ने उसकी कदर नहीं की सच बातों में बताऊँ तो आपको।
बिल्कुल।
क्योंकि देखो मैंने तो कोई घोड़े को फेमस नहीं किया घोड़ा ऑलरेडी फेमस ही था।
बिल्कुल।
मगर वो बोलते ना उसको सही तरीके से सही घोड़ियाँ नहीं मिली सही ब्रीडिंग नहीं हुई। घोड़ा तभी फेमस होता है प्रदीप भाई जब वो शो में ज़्यादा जीते या ब्रीडिंग में ज़्यादा अच्छे बच्चे पैदा करे उसको स्टेलियन बोला जाता है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
तो ये दोनों में की एक भी चीज़ इसके साथ में कई गुना ज़्यादा होती तो ये घोड़ा और भी ज़्यादा फेमस रहता। तो हमने कोशिश यही की कि बाबा इसको अच्छे घोड़ियों से मिलाए अच्छे बच्चे इससे ब्रीडिंग हो जाए और आगे जाके वो बच्चे भी बाप का नाम करे।
तो इस चक्कर में मैंने तो घोड़ा मेरे को बेचना ही नहीं है प्रदीप भाई, पहली बात तो।
हम्म।
ऑफ़र तो खूब सारी लग गई घोड़े को, मगर देने का मन ही नहीं है।
हम्म।
क्योंकि प्रदीप भाई आपको ही पता है इंडिया में कितने घोड़े हैं नामचीन, उंगलियों पे गिनेंगे इतने ही घोड़े।
हम्म। बिल्कुल।
फिर अपन ये घोड़ा दे के अपन कहाँ ढूंढते घूमेंगे घोड़े? तो उससे अच्छा ठीक है प्रदीप भाई, अच्छा घोड़ा है, अपने घर में अच्छा बिया रहा है, अच्छे बच्चे दे रहा है, आज इंडिया में उसने अपना नाम ही किया है, तो फिर उस घोड़े को सेल करने का मन आता ही नहीं है बिल्कुल।
तो बबलू भाई कभी कभार लोग जैसे कि अब तो मेरे को लगता है कि वो चीज दिमाग से निकल गई होगी, जैसे आज भी हाइट का क्रेज चलता रहता है, कभी कभार ऐसा होता है कि कोई आदमी आपके यहाँ से घोड़ा देख के गया या फिर बाहर देखा, क्या है यार Bablu Shaikh छोटा घोड़ा पकड़ के बैठे हुए हो।
देखो प्रदीप भाई, बोलने वाले का मुंह तो अपन दबा नहीं सकते। और क्या है, नए नए बंदों को भी क्या होता है, जो आ, पुराने लोग बताते हैं तो नया बंदा उस तरीके से भेड़ चाल में चलता है। अभी लोग ये भी बोलेंगे कि इनके पास में छोटा हाइट का घोड़ा है तो ये बड़े घोड़े के नाम रख रहे।
बिल्कुल।
मैं कोई घोड़ों का नाम नहीं रख रहा हूँ, सभी घोड़े बढ़िया है, मगर सभी घोड़ों का अपना अपना एक पैटर्न है।
हम्म।
जब देख आप देख लेना जितने बड़े घोड़े रहेंगे, सभी घोड़ों का नहीं बोल सकता हूँ, मगर नब्बे टक्के घोड़े जितने बड़े होते हैं उतनी उनकी ब्यूटी में कमी आती है।
बिल्कुल।
एक तो कानों में फॉल्ट आएगा, या गर्दन हेवी हो जाएगी, या फिर फेस लंबा चौड़ा हो जाएगा बहुत।
हम्म।
तो प्रदीप भाई अपन मारवाड़ी घोड़े ब्रीडिंग इसलिए कर रहे हैं और इसलिए अपन क्वालिटी पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो आगे जाके शो में नाम करें।
बिल्कुल।
तो मारवाड़ी घोड़े यूज ही किए जाते हैं शो के लिए।
हम्म।
इनका पर्पज़ क्या है दूसरा, ना राइडिंग है ना स्पोर्ट है, तो शो के लिए प्रदीप भाई हाइट मायने रखती ही नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
ये नए ग्राहकों को समझना चाहिए कि शो के लिए हाइट मायने नहीं रखती है।
हम्म।
शो में हाइट को कोई मार्क ही नहीं है। मार्क वही है, कान, फेस, गर्दन, लेन, छाती, पुट्टे, पैर सही से होने चाहिए। घोड़ा भले सत्तर इंच का हो, अगर उसके प्रति भाई पैर अगर छोटे बच्चे के जैसे हो, उसका मुंह भैंस के जैसा बड़ा चौड़ा हो, कान गधे के जैसे हो, तो हाइट वाले घोड़ों के आप दस लाख में भी नहीं बेच सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये लोगों को समझना चाहिए।
तो आजकल तो लोग दो दो तीन तीन करोड़ मांग रहे हैं ऐसे घोड़ों के भी।
हाइट नहीं नहीं, हाइट भी होनी चाहिए मार्केट में, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, मगर हाइट के साथ में घोड़ों में ब्यूटी भी होनी चाहिए।
बिल्कुल।
हाइट चौसठ हो पैंसठ हो कोई दिक्कत नहीं है, मगर उसके साथ में ब्यूटी हो तो आप घोड़े को शो में लेके जाओगे, शो में भले डिस्प्ले भी करोगे तो लोगों ने बोलना चाहिए वाह क्या घोड़ा है, इसको हाइट के साथ में ब्यूटी भी है। ये नहीं बोलना चाहिए ये तो थोड़ा भीड़ के जैसा ओनली हाइट हाइट है।
हम्म।
तो ये मेरा कहना है, बाकी कुछ नहीं। हाइट को विरोध मेरा पहले भी नहीं था और अभी भी नहीं है, क्योंकि मैंने पहले ही घोड़ा हाइट वाला रखा था। मेरे पास सिक्सटी सिक्स का घोड़ा था प्रदीप भाई।
बिल्कुल। हम्म।
इसमें अभी लोग बोलेंगे साला इसने तो छोटा लिया बड़ा बेचा, मगर प्रदीप भाई जब आपको समझ बढ़ते जाती है घोड़ों में, जब आप पुराने होने लगते हो तो आपको पता चलता है कि घोड़े के फीचर्स किसमें रहते हैं और क्या ब्रीडिंग करनी चाहिए और कैसा घोड़ा अपने घोड़ियों के साथ में मिलाना चाहिए।
तो बबलू भाई पाँच साल में क्या एक चीज बताना चाहोगे नए लोगों के हिसाब से, आपने क्या सीखी? सिर्फ एक चीज, बाकी हम और पार्टों में लोगों को जानकारी देंगे ही। एक क्या मेन मुद्दे की बात बताना चाहोगे?
प्रदीप भाई, आपके चैनल से नए लोग इतने समझदार हो गए हैं कि व्हाट्सएप का ज्ञान इतना हमको बताते हैं कि कभी कभी हमको यही लगता है कि यार अपन ही नए हैं, इनके पास में तो अपने से ज़्यादा नॉलेज है।
अच्छा, व्हाट्सएप के ज्ञानी लोग।
व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में ज़्यादा सीखते हैं ना प्रदीप भाई, लोग प्रैक्टिकल जब तक करेंगे नहीं, जब तक सौ लोगों के स्टेबल घूमेंगे नहीं, तब तो उनको पता नहीं चलेगा कि अपने पास क्या खड़ा है, लोगों के पास क्या खड़ा है, क्वालिटी किसको बोलते हैं, कैरेक्टर किसको बोलते हैं। वो ये प्रदीप भाई जब मार्केट में अपन घूमते हैं, जानवर देखते हैं, तभी पता चलता है कि अपन कितने पीछे हैं।
तो बबलू भाई जैसे कभी कभार बहुत सारे लोग अतिसुंदर को इंडिया में प्यार करने वाले भी लोग बहुत ज़्यादा आए हैं ना, इंडिया में या इंडिया से बाहर भी, तो कभी कभार जैसे लोग गाड़ी के पीछे लोगों बनवा देते हैं अतिसुंदर का, या फिर अपने हाथों पे बनवा देते, तो कैसा महसूस करते हो?
प्रदीप भाई सच बात बताऊँ तो मेरे को बहुत खुशी महसूस होती है और बहुत प्राउड महसूस होता है कि मेरे पास ऐसा घोड़ा है जो मेरे से ज़्यादा लोग उसको चाहते हैं। कम से कम सौ डेढ़ सौ लोगों के मेरे पास मैसेज आएंगे जिन्होंने हाथ पे टैटू किया है, किसी ने गर्दन पे किया है, किसी ने गाड़ी पे किया है, किसी ने गाड़ी के अंदर किया है, घर में पेंटिंग लगाई हुई है। बीस पच्चीस पेंटिंग तो मेरे को प्रदीप भाई गिफ्ट में आई है।
हम्म।
घोड़े को कई गिफ्ट मिले घोड़े के नाम से भी। तो प्रदीप भाई कभी कभी खुशी महसूस होती है कि अपने पास ऐसा घोड़ा है जो लोगों के दिलों पे भी राज करता है।
यानी आपका पैसा वसूल है।
बस पैसा वसूल है प्रदीप भाई। मैं खुशनसीब हूँ कि ऐसा घोड़ा अपने पास है कि लोग उसको चाहते हैं, बताना नहीं पड़ता है कि ये घोड़ा है, ये अच्छा है, लोग उसकी तारीफ करते हैं। प्रदीप भाई हर कंट्री से फोन आता है, हर लोगों ने उसके लिए गिफ्ट भेजा है। मेरे पास बीस पच्चीस तो पेंटिंग घर में पड़ी होगी उसकी, जो लोगों ने बहुत अच्छी अच्छी बना के भेजी हो, शॉल भेजी है लोगों ने, बहुत कुछ सामान लोगों ने भेजा हुआ है।
हम्म। तो बबलू भाई जैसे अभी कुछ इरादा बनाया क्या? जैसे देखो मार्केट चल रहा है अभी बड़े घोड़ों के हिसाब से, नो डाउट देखो इस घोड़े के बारे में हम कुछ बातें नहीं कर सकते और ना मार्केट को कुछ बताने की जरूरत है इस घोड़े के बारे में, तब भी मन में कभी विचार आ जाता है कि यार चलो एक छोटी हाइट का हमारे पास घोड़ा है, चलो एक बड़ी हाइट का भी घोड़ा हम साथ में रखें, मार्केट के हिसाब से चले।
प्रदीप भाई देखो आपको एक बात बताता हूँ, हाइट को अपना पहले भी विरोध नहीं था, अभी भी विरोध नहीं है। मेरे पास कई अच्छी घोड़ियाँ है, उससे मैं घोड़े की ब्रीडिंग कर रहा हूँ, अपने घर पे एक अतिसुंदर का बच्चा तैयार कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
वो अभी मैं आपके कैमरे के सामने आज ज़्यादा बड़ी कमिटमेंट नहीं करूँगा, नेक्स्ट ईयर अपन उस बच्चे का वीडियो बनाएंगे और तब उस बच्चे की हाइट विथ स्केल नाप के लोगों को दिखाएंगे और उसका बाप को भी उसके सामने खड़ा करके दिखाएंगे कि एक छोटा घोड़ा भी बड़े घोड़े पैदा कर सकता है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
पहले के ज़माने में प्रदीप भाई सब छोटे ही घोड़े थे, कौन से बड़े घोड़े थे।
हम्म।
ठीक है, ये तो सोशल मीडिया पे ज़्यादा लोगों को दिखने लगा तो क्या है, उन लोगों को जो बताया जाता है लोग उसके ऊपर चलते।
हम्म।
अपने इंडिया में तो भेड़ चाल है, आपको तो पता ही है।
जो सामने वाला करेगा वो दूसरा भी वो सेम कॉपी करता है। कोई अपना दिमाग लगाना ही नहीं चाहता कोई चीज़ों में।
तो अभी क्या कवरिंग फ़ीस रख रखी है आपने?
प्रदीप भाई कवरिंग फ़ी तो मैंने रखी है एक लाख इक्कीस हज़ार रुपये।
एक लाख इक्कीस हजार।
हाँ।
तो आपकी बढ़ा दी क्या बात है?
प्रदीप भाई फ़ी थोड़ी बढ़ा दी, क्योंकि क्या होता है कभी कभी फ़ी कम रहती है तो घोड़ियाँ क्वालिटी में कभी कभी नहीं आती है।
हम्म
फिर वो उनकी घोड़ियों को अपन मीटिंग नहीं देते तो लोग उसका भी पतंगड़ बना देते बात का कि ये एटीट्यूड है, घोड़ियाँ कवर नहीं कर रहा है, इनके पास घोड़ा है इसीलिए ये अपने दिल से घोड़ियाँ मेट करते हैं।
हम्म।
क्या होता है प्रदीप भाई, जब कवरिंग फ़ी कम रखते हैं ना तो ये लाख रुपए की जो घोड़ियाँ लेके आते हैं ना, उन लोगों को भी लगता है कि यार पचास हज़ार कवरिंग देंगे तो हमारे घर में पाँच लाख दस लाख का बच्चा पैदा होगा। प्रदीप भाई अगर ऐसा होता तो हम पागल थोड़ी सारे बिल्डर लोग जो महंगी महंगी घोड़ियाँ परचेज करते। हमको भगवान ने उतना दिमाग नहीं दिया है कि हम लाख दो लाख की घोड़ियाँ ले और उनको अतिसुंदर से मेट करे या इंडिया के कोई भी नामचीन घोड़े से मेटिंग करके उसके बच्चे पंद्रह बीस लाख में बेचे। इतनी अकल तो प्रदीप भाई सभी को है।
बिल्कुल।
तो अब ये बातें क्या अपन मुंह पे बोल नहीं सकते लोगों को। तो इसी से अच्छा मैंने सोचा कि कवरिंग फी बढ़ाएंगे, जिनकी घोड़ियों की वैल्यू लाख दो लाख है वो लोग आएंगे नहीं, उनको दिल को तकलीफ भी नहीं होगी कि अपन ने मना कर दिया घोड़ी कवर करने से।
हम्म।
इसलिए प्रदीप भाई कवरिंग फी भी बढ़ा दी है अपन ने।
तो बबलू भाई जैसे लोग बाग घोड़ी वगैरह आपके पास छोड़ के जाते हैं तो जैसे कवरिंग फीस वगैरह पूरी दे के जाते हैं कि नहीं दे के जाते, या फिर आज भी बोलते हैं कि बबलू भाई कुछ तो कम कर लो यार, या फिर आपको कहते हो कि भाई साहब आप पचास हजार रुपये ले लो ना, क्योंकि मेरे को लगता है घोड़ा मार्केट है, यहाँ पर तोल भाव हर चीज में चलता है।
प्रदीप भाई क्या है बात बताओ क्या, सभी को अपनी चीज़ सोना लगता है और बाकी की चीज़ों को कोई वैल्यू नहीं है।
हम्म
अभी मैंने घोड़ा इकतीस हज़ार में भी छोड़ा था, इक्यावन हज़ार में भी छोड़ा था, पचहत्तर हज़ार में भी कवरिंग की है। जिन लोगों के पास में बच्चे आए प्रदीप भाई, जितनी कम कवरिंग फी में जो बच्चे आए, मैंने वो बच्चे मांगे, उन लोगों ने कीमतें बोली दस लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख, तीस लाख।
हम्म हम्म
आप बोलो प्रदीप भाई, अगर आपको बच्चे बीस लाख तीस लाख में बेचने हैं तो कवरिंग फी में कम करने की ज़रूरत क्या है आपको?
बिल्कुल।
आप कवरिंग फी दिल खोल के दो तो आपके बच्चों की भी वैल्यू बढ़ेगी। तो लोगों को क्या है, ये अभी हर बार बोल के अपन दिल नहीं दुखा सकते।
बिल्कुल। तो जैसे अभी स्टेबलिंग वगैरह की व्यवस्था आपके पास रहती है कि नहीं रहती है?
हाँ प्रदीप भाई, स्टेबलिंग की व्यवस्था तो अपने पास पूरी रहती है।
हम्म
पाँच घोड़ियाँ है, दस घोड़ियाँ है या पचास घोड़ियाँ है, स्टेबलिंग का कोई इशू नहीं है अपने पास में, और डॉक्टर का भी कोई इशू नहीं है।
हम्म हम्म बिल्कुल। तो जैसे अभी आप तक आपने बबलू भाई बोले कि घोड़ा लेने के बाद में क्या तीर मार लिया
यार प्रदीप भाई देखो, अपन ने घोड़ा लेने के घोड़ा लेने के बाद में प्रदीप भाई हमने छोटी मोटी ब्रीडिंग घर पे की है, वो आपको हम दिखा देंगे सारे बच्चे सारे रिजल्ट।
या फिर क्या पैदा कर लिया आपने? हम्म
और मार्केट में भी प्रदीप भाई पैंतीस चालीस बच्चे आए, मगर मैंने कोई बच्चे फेसबुक पे सोशल मीडिया पे नहीं चढ़ाए, क्योंकि प्रदीप भाई इस घोड़े के रिजल्ट किसी को बताने की ज़रूरत है ही नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म,
इस घोड़े के बच्चे लोग देखते हैं तो पहचान जाते कि अति सुंदर का बच्चा है, तो मेरे को उसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ी मार्केटिंग करने की।
बिल्कुल। तो अगर बबलू भाई जैसे हम बात करें अतिसुंदर के रिजल्ट में क्या सबसे मेन आ रहा है, वैसे हम लोगों को दूसरे पार्ट के अंदर अतिसुंदर के रिजल्ट दिखाएंगे ही, पर तब भी अगर हिंट की बात करें तो, तो क्या और अच्छा आ रहा है इनके रिजल्ट के अंदर?
प्रदीप भाई इसके रिजल्ट में एक तो देखो मार्केट में ट्रेंड है गर्दन और कान, फेस, मार्किंग, लेंथ, छाती, पुट्टे, ये सारी चीज़ें बच्चों में आ रही हैं।
हम्म। बाकी जैसे बबलू भाई हाइट भी आ रही है, जैसे आप अभी ब्रीडिंग कर रहे हो घोड़ियों पे भी।
भाई आपको मैंने पिछले भी टाइम पे बोला थोड़ी देर पहले कि जब मैं आपको वो बच्चा दिखाऊंगा अगले साल विथ स्केल नाप के, तब तो इंडिया में लोगों को यकीन होगा कि छोटा घोड़ा भी बड़े बच्चे पैदा करता है।
हम्म। बबलू भाई जैसे अभी जो सीजन चालू है कवरिंग का, तो अभी घोड़े की कवरिंग चालू है कि बंद कर रखी है?
प्रदीप भाई अभी तो कवरिंग चालू है घोड़े की, और कवरिंग बंद मैं करूंगा नहीं, क्योंकि क्या कवरिंग बंद करके प्रदीप भाई अपने घर पे दस घोड़ियाँ है।
चालू है। हम्म। कर दो ना, अच्छे बच्चे आ रहे हैं तो तुम भी कर दो कवरिंग बंद और कर रहे हैं।
नहीं प्रदीप भाई दस घोड़ियाँ अपन साल में मेट करेंगे तो दस ही बच्चे आएंगे, तो कवरिंग फी बंद करनी क्यों है?
हम्म,
जो कवरिंग फी देगा उसको कवरिंग दे देंगे अपन, मना किस लिए करने का है? घोड़ा मेरे पास प्रदीप भाई आज है कल नहीं है, कल मेरे को भी किसी और के पास कवरिंग के लिए जाना पड़ेगा, तब लोग बोलेंगे कि ये इसको भी बहुत घमंड था, जब इसके पास घोड़ा था तो इसने कवरिंग फी बंद कर दी थी।
बिल्कुल। हम्म।
तो प्रदीप भाई वक्त सभी का बदलता है, आज मेरा है कल किसी और का होगा। तो घोड़ा है तो जिसके पास घोड़ा नहीं उसको बहुत नीचा भी नहीं मानना चाहिए, क्योंकि दिन किसी के भी बदली हो जाते हैं।
मैं कहता हूँ बिल मैं कहता हूँ बिल्कुल ही नीचा नहीं दिखाना चाहिए।
हाँ, नीचा नहीं दिखाना चाहिए, किसी के दिन भी कभी भी बदली हो सकते हैं। आज मेरे पास है कल किसी और के पास आएगा, कल मुझे भी किसी के और स्टेबल पे जाना पड़ेगा कवरिंग के लिए।
जैसे नाप की तरह है वक्त, नाप जैसे कभी भी घूम जाती है ना खड़े करने पे, वैसे मेरे को लगता है वक्त,
यार प्रदीप भाई घोड़ा मार्केट में बहुत अच्छे अच्छे लोग देखे हमने, बहुत स्पीड में ऊपर भी गए, बहुत स्पीड में नीचे भी आए, तो वक्त किसी का बोल के नहीं आता है, कब क्या हो जाए कोई बोल नहीं सकता है।
तो इसलिए मेरे को लगता है कि वक्त के हिसाब से चलो तो ज्यादा बेहतर है।
बस बस अच्छा घोड़ा है प्रदीप भाई तो अच्छे बच्चे मार्केट में आने चाहिए। मैं तो यही सोचता हूँ जिन्होंने भी कवरिंग बंद की हुई तो दिल खोल के कवरिंग दो, जितने ज़्यादा बच्चे मार्केट में आएंगे उतना घोड़े का नाम अच्छा ही हो जाएगा, बुरा थोड़ी हो जाएगा। हाँ आपको सिलेक्टिव ब्रीडिंग करनी है तो अच्छी घोड़ियाँ देख के उस पर ब्रीडिंग करो, ये नहीं कि कोई भी घोड़ी आई तो उसको मीटिंग दे दो। मगर कवरिंग नहीं बंद करना चाहिए, मेरा ऐसा कहना है, क्योंकि इंडिया इतने हाई लेवल पे नहीं गया है कि बाहर के जैसा आप स्ट्रॉ भी बना के रखे और आगे जाके वो बीस साल के बाद में भी अपने काम में आए। तो घोड़े की लाइफ जब तक है तब तक घोड़े को कवरिंग देनी चाहिए, मेरा ऐसा कहना है। एक आदमी कितने घोड़ियाँ पालेगा, एक ब्रीडर दस घोड़ियाँ बीस घोड़ियाँ पाल सकता है, इससे ज़्यादा तो नहीं पाल सकता। और एक साल में बीस घोड़ियाँ एक बार मीटिंग हो जाए तो घोड़ा बेचारा साल भर अकेला परेशान हो जाता है, काटने लगता है खुद को, एग्रेसिव हो जाता है, तो उसमें नुकसान ही है प्रदीप भाई मेरे हिसाब से तो।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल, हम्म। चलो बबलू भाई बहुत बढ़िया। बाकी इस वीडियो के अंदर भाई हमने आपको अतिसुंदर के रिजल्ट इसलिए नहीं दिखाए क्योंकि अगर अतिसुंदर के रिजल्ट दिखाएंगे और उसके बारे में बात करेंगे तो वीडियो मेरे को लगता है कि दो गुना ज़्यादा लेंथ का हो जाएगा। बाकी हम आपको दूसरे पार्ट के अंदर अतिसुंदर के जितने भी रिजल्ट बबलू भाई के घर पे पैदा हुए हैं वो सारे रिजल्ट हम आपको सेकंड पार्ट के अंदर दिखाने वाले हैं। तो आप बने रहना, ये जो वीडियो की सीरीज है बहुत ही शानदार और बेहतरीन होने वाली है। और कुछ हम कड़वे सवाल भी बबलू भाई से पूछने वाले हैं, देखते हैं उनका जवाब बबलू भाई देंगे या इग्नोर मारेंगे। तो इसी के साथ मिलते हैं हम आपको भाई दूसरे पार्ट के अंदर।
Thank you प्रदीप भाई, आपने थैंक यू प्रदीप भाई, आपने इतनी दिन हमको दिया और इतना अच्छा वीडियो बनाया, उसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।
मैंने सोचा ना यार गार्डन में तो बहुत वीडियो बनाए, मैंने कहा कुछ अलग करते हैं।
ठीक है ना प्रदीप भाई, इस बहाने कम से कम आप
मेरा तो मे, मेरा तो मन है किसी दिन ऐसा भी होना चाहिए कि घोड़ा मार्केट को उत्तर ऊपर ले लेके जाना है कि किसी दिन यार जो इंटरव्यू है वो हेलीकॉप्टर में भी लिए जावे।
कोई नहीं प्रदीप भाई, वो भी दिन जल्दी आ जाएगा।
<laughs> चलो ओके, thank you.
क्या पता कौन सा हॉर्स लवर आपको कब फोन करे और वो भी इंटरव्यू जल्दी दे दे।
चलो ओके, थैंक यू बबलू भाई।
ओके प्रदीप भाई।